नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए शानदार वीडियो में। वर्तमान में अगर हम देखें तो बिटकॉइन 69,000 डॉलर और 70,000 डॉलर के करीब ट्रेड कर रहा है। ना ज़्यादा ऊपर हो रहा है ना ज़्यादा नीचे हो रहा है। लगभग दो से तीन दिन गुजर चुके हैं, लेकिन अभी भी मार्केट इस रेंज में फंसा हुआ है। ठीक है, एक बार ज़रूर यहाँ पर आया था लेकिन फिर मार्केट पंप नहीं करने के कारण गिर गया था। वही shiba inu का अगर हम हाल देखें तो shiba inu चार जीरो के साथ थर्टी जो थर्टी ट्वेंटी थ्री है उस लेवल पर ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पर इन सब के बीच मतलब ना तो shiba inu में कोई ज़्यादा गिरावट महसूस हो रही है ना कुछ मूवमेंट है, उसके बावजूद यार shiba inu में बड़ी हलचल मच रही है। इसके पीछे रीज़न क्या है? क्योंकि अगर आप देखेंगे तो सेवेंटी मतलब 17 Trillion Shiba Inu पिछले सात दिन में इधर से उधर हुए हैं, यानी कि इस बड़ी मात्रा में 17 Trillion Shiba टोकन को मूवमेंट किया गया है। आखिर इसका मतलब क्या है और आखिर shiba inu में चल क्या रहा है और क्या बताना चाह रहा है ये संकेत? देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर इतनी बड़ी मात्रा में shiba inu की वॉल्यूम में इंक्रीजमेंट देखने को मिला था पिछले सात दिनों में, तो आखिर shiba inu की प्राइस तो बहुत ज़्यादा गिर जाना थी। अगर ये मूवमेंट सेलिंग के लिए हुई थी तो प्राइस बहुत नीचे डाउन होना थी, लेकिन वही अगर ये बाइंग के लिए होती तो भी यार बड़ा मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिलता। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर बड़ी मात्रा में जो है व्हील्स और बड़े ट्रेडर्स कुछ न कुछ उठापटक कर रहे हैं, जिससे प्राइस के ऊपर मात्र पाँच परसेंट इम्पैक्ट पड़ा है सात दिन में। लेकिन हलचल बहुत तेज़ी है क्योंकि सत्रह Trillion Shiba टोकन का मूवमेंट बहुत बड़ी बात है। अगर हम देखें यहाँ पर पिछले सात दिनों में 17 ट्रिलियन से ज़्यादा शिबा टोकन को स्थानांतरित किया गया है, ट्रांसफ़र किया गया है। shiba inu में अस्थिरता में कुछ वृद्धि भी देखी गई है। ऑन चेन गतिविधि बढ़ने के साथ साथ आने वाले सप्ताह में किसी तरह की तेजी की उम्मीद यहाँ पर की जा सकती है। हालांकि इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं तेजी की उम्मीद बन रही है क्योंकि इस टाइप की जब जब हलचल मच रही है तो कुछ तो है। और देखिए आज के टाइम पे ये जो हलचल मच रही है, हम उस दोहराए पे खड़े हैं जहां से सितंबर अक्टूबर में एक बड़ी रैली के एक्सपेक्टेशन बन रहे हैं और कहा जा रहा है कि अक्टूबर के बाद मार्केट फिर नीचे का रास्ता नहीं देखेगा, मार्केट ऊपर की रेंज में ही निकलेगा। और यदि ये सत्य है तो मतलब ये जो हलचल हो रही है ये व्हील्स की तरफ से shiba inu को लेकर हो रही है। हो सकता है उनको बड़ा संकेत मिला है और इसीलिए shiba inu को, shiba Inu टोकन को वो व्यवस्थित कर रहे हैं आने वाले प्रॉफिट को बुक करने के लिए, आने वाले प्रॉफिट का फ़ायदा उठाने के लिए।
आने वाली रैली का फ़ायदा उठाने के लिए। तो कुछ भी हो सकता है, क्योंकि आपकी तैयारी क्या है ये ज़रूरी है। इसके संदर्भ में आप क्या कर रहे हैं। अगर हम यहाँ पर देखें तो बेसिकली पिछले हाल ही में Shiba Inu ट्रांजेक्शन में ग्रोथ देखी गई है। ये अपने सक्रिय समुदाय और मीम कॉइन की स्थिति के लिए जाना जाता है और 17 Trillion Shiba टोकन हाथ बदले हैं। तो उस व्यापारी और विश्लेषक उत्साहित है और भ्रमित भी है कि आखिर हो क्या रहा है। ये एक बड़ी एक्टिविटी यहाँ पर, क्योंकि अभी कुछ भी मूवमेंट यहाँ पर देखने को अभी नहीं मिल पाई है। हालांकि गतिविधि में वृद्धि की संभावित ग्रोथ ज़्यादा शामिल है कि मार्केट तेज़ी से यहाँ से ऊपर की दिशा में निकल सकता है। तो यहाँ पर हम अटकलें ये कर सकते हैं कि देखिए, अगर मार्केट यहाँ से गिरना होता तो नहीं गिरने के पीछे कई वजह है मार्केट के। पहला तो मार्केट ने पिछले एक महीने से मजबूत सपोर्ट बनाया हुआ है। अगर मार्केट को गिरना ही होता तो मजबूत सपोर्ट Shiba Inu नहीं बनाता। वैसा ही बिटकॉइन में भी एक मजबूत सपोर्ट आपको पिछले लास्ट महीने में देखने को मिला है, वो भी btc में आपको देखने को नहीं मिल सकता था। सेकंड मुझे रीज़न यहाँ पर नहीं गिरने के पीछे लग रहा है, दूसरा ये कि हम एक ऐसी स्टेज पे खड़े हैं जहाँ पर हमें ऊपर की राह पकड़नी है। मतलब मार्केट में पॉजिटिविटी बहुत ज़्यादा हावी है और मार्केट में कोई भी ऐसा बंदा इन्वेस्टर नहीं होगा जो इस टाइम सेल करेगा और उसको देख के दूसरे लोग सेल करने के लिए जाएंगे, तो वो भी पॉसिबिलिटी नहीं है। यानी कि जितनी भी ये मूवमेंट हुई है, जो हलचल हुई है, मार्केट को ऊपर ले जाने के लिए हुई है, जिसमें मार्केट में बड़े चेंजेस देखने को मिल सकते हैं और ख़ासकर Shiba Inu में, क्योंकि इतनी बड़ी मात्रा में शिबा टोकन की मूवमेंट हुई है। तो इसका मतलब हम सीधी भाषा में समझे तो ये है कि मार्केट कभी भी एक बड़े पंप दिखा सकता है, ठीक है, Shiba Inu का, और एक बड़े पंप के साथ हम आगे की दिशा तय कर सकते हैं यहाँ पर। हालांकि मार्केट में अफवाहें और घोषणाएं बहुत ज़्यादा हो रही है और उसका इफेक्ट भी पड़ रहा है, लेकिन जब इन्वेस्टर संभावित आंदोलन के लिए खुद को तैयार करते हैं ना, तो ट्रेडिंग वॉल्यूम बढ़ जाता है और यहाँ पर वही हो रहा है। जितने भी इन्वेस्टर और व्हील से खुद को तैयार कर रहे हैं भविष्य के ग्रोथ के लिए, क्योंकि कहा जा रहा है कि अक्टूबर से बड़ा बुल रन आएगा मार्केट में और फिर व्यवस्थित करने का टाइम नहीं मिलेगा। तो हो सकता है Shiba Inu को व्यवस्थित कर रहे वो, इधर से वॉलेट में दूसरे वॉलेट में ट्रांसफ़र कर रहे होंगे, एक्सचेंज बदल रहे होंगे, सेफ वॉलेट में भेज रहे होंगे कोई इनको, मतलब एक तरीके से सिक्योरिटी लेयर और बहुत सारी चीज़ें होती है यार एक इन्वेस्टर, बड़े इन्वेस्टर के लिए, तो वो व्यवस्थित कर रहे होंगे। और यही कारण है कि Shiba Inu में जो हलचल हो रही ना, ये हो रहा है, जो ट्रेडिंग वॉल्यूम इसीलिए बढ़ रहा है, क्योंकि पिछले बहत्तर घंटे से पहले यहाँ पर ट्रेडिंग वॉल्यूम में 110% का इंक्रीजमेंट देखा गया था।
तो चार्ट के विश्लेषक से Shiba Inu की काफ कीमत में काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं आधार का समर्थन और रेजिस्टेंस का प्रतिरोध ये संकेत देता है कि मार्केट में एक निर्णायक कदम बढ़ने वाला है, जिसकी आप तैयारी यहाँ पर करके रख सकते हैं। क्योंकि कीमत वर्तमान सीमा से बाहर निकलती है तो हम एक पंप ऊपर या नीचे की ओर देख सकते हैं, बट नीचे की तरफ तो मुझे नहीं लगता है कि नीचे की तरफ प्राइस जाएगी, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी पॉजिटिविटी में है, तो ऊपर की रेंज ज़्यादा दिखा सकती है। और यहाँ पर एक अच्छी चीज़ और बताई गई है, जहाँ पर 200 दिवसीय मूविंग एवरेज भी इस बात का संकेत यहाँ पर दे रहा है। अगर 200 डे दिवसीय एम ए लॉन्ग टर्म प्रवृत्ति देखें तो 50 दिवसीय एम ए का समर्थन स्तर से के रूप में कार्य कर रहा है और इन महत्वपूर्ण स्तरों के करीब भी है ये, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। तो 200 दिवसीय एम ए अभी भी कीमत से नीचे है, तो ये एक तेज़ी की भावना का संकेत हो सकता है ये। लेकिन यदि ये गिरता है तो निकट भविष्य में और अधिक गिरावट का संकेत दे सकता है और बड़े लेन देन के आंकड़ों में एक दिलचस्प तस्वीर सामने आ सकती है। हालांकि ऐसा लग नहीं रहा है क्योंकि कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि अभी मार्केट खुद भ्रमित है कि आखिर Shiba Inu में हो क्या रहा है। आपके अकॉर्डिंग क्या हो रहा है Shiba Inu में? क्या Shiba Inu गिरने की तैयारी कर रहा है या फिर ये व्हील्स बड़े प्रॉफिट के लिए अपने आप को तैयार कर रहे होंगे? अपना ओपिनियन जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि one one six one trillion Shiba token को 731 ट्रांजेक्शन के शिखर पर पहुंच गया है 5 जून को। तो ये भी एक कहीं ना कहीं प्रमुख खिलाड़ी आगामी अस्थिरता वृद्धि के लिए खुद को तैयार कर रहा है, तो बहुत बड़ी बात है ये वाली बात। तो आप अपना ओपिनियन ज़रूर कमेंट्स करना। और मार्केट में इस टाइप की अभी मूवमेंट है, मार्केट में कोई इंक्रीजमेंट नहीं देखने को मिल रहा, उसके बावजूद Shiba Inu में हलचल है, तो कुछ तो बड़ा हो रहा है। तो I hope यार वीडियो एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नई वीडियो में, अपना ओपिनियन जरूर कमेंट्स करना। और ये एक बड़ी घटना है, इसको आप छोटी घटना मत लेके चलना, क्योंकि इतनी बड़ी मात्रा में अगर ट्रांसफ़र कुछ ना कुछ हो रहा है तो बड़ी कुछ ना कुछ होना वाला है, बड़ा होने वाला है, ठीक है।